नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर हूँ आपके सामने एक और नए लेक्चर के साथ। ठीक है, आज से हम यहाँ पर solid state physics के लिए एक लेक्चर सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं और उसका आज हमारे पास लेक्चर नंबर वन है। ठीक है, तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि आज के इस लेक्चर में हम किन-किन बातों के बारे में डिस्कस करेंगे। ओके, जो हमारा पहला आज का टॉपिक होगा वो होगा हमारे पास क्या, स्टेट ऑफ मैटर। ओके, फिर उसके बाद हम सॉलिड की बात करेंगे और टाइप्स ऑफ सॉलिड की बात करेंगे। ठीक है, फिर उसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट किसके बात करेंगे, space lattice, या बोल सकते हैं इसको हम point lattice क्या होता है उसकी बात करेंगे। फिर हम translation vector की बात करेंगे और इसके दो special case, permittive translation vector और non primitive translation vector क्या होता है उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। ओके, अब सॉलिड स्टेट को फिजिक्स, इसको शुरू करने से पहले आपके दिमाग में पहला क्वेश्चन ये आया होगा कि सर कि what is solid state physics, कि जो solid state physics है वो क्या है। देखो, उसको एक्सप्लेन करना बहुत ही आसान है। Solid state physics is a branch of physics in which we study physical property of solid. हम क्या करते हैं, solid state physics क्या है, एक फिजिक्स की ब्रांच है जिसमें हम सॉलिड के फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में स्टडी करते हैं। हमें देखते हैं कि जब हम सॉलिड को गर्म करते हैं तब उसकी प्रॉपर्टी में किस तरीके से चेंज आता है। हमें देखते हैं कि सॉलिड के अंदर जो एटम है या फिर मॉलिक्यूल हैं वो किस तरीके का वाइब्रेशन करते हैं। ठीक है, हम सुपर कंडक्टिव, कंडक्टिविटी के, के बारे में क्या करते हैं, बात करते हैं। तो ये सब किसकी प्रॉपर्टी है, सॉलिड की प्रॉपर्टी है और इन सबको हम कहाँ स्टडी करते हैं, इस solid state physics में स्टडी करते हैं। धीरे धीरे जैसे जैसे हमारे लेक्चर सीरीज आगे बढ़ेगी आपको पता चलता रहेगा कि क्यों हम solid state physics पढ़ रहे हैं। ठीक है, तो फिलहाल इतना जान लो कि solid state physics में क्या करते हैं, हम किसी सॉलिड की फिजिकल प्रॉपर्टी की स्टडी करते हैं। ठीक है, वो फिजिकल प्रॉपर्टी कौन-कौन होंगी वो जैसे जैसे लेक्चर सीरीज आगे बढ़ेगी आपको उसका अंदाजा होते जाएगा। नाउ ना अब हम जानते हैं हमारे नेचर में जो मैटर है वो कितनी स्टेट में होता है, तीन स्टेट में होता है। कौन कौन सी, सॉलिड, लिक्विड और गैस। ठीक है, हमने ये पढ़ा हुआ है क्लास एट्थ से हमें पढ़ते हुए आ रहे हैं कि हमारे नेचर में जो मैटर होता है वो तीन स्टेट में होता है। कौन कौन सी, सॉलिड, लिक्विड और गैस। तो जो स्टेट ऑफ मैटर है वो कितनी होती है, तीन टाइप की होती हैं। कौन कौन सी, सॉलिड, लिक्विड और गैस। ये कब है, जब आप ग्रेजुएशन लेवल में हो। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल में हो तो वहां पर एक और स्टेट जुड़ जाती है जिसे हम प्लाज्मा बोलते हैं। तो वहां पर फोर स्टेट हो जाती है। ठीक है, सॉलिड, लिक्विड, गैस और प्लाज्मा। लेकिन अभी हम कहाँ हैं, अंडर ग्रेजुएट लेवल में हैं। तो हम क्या पढ़ेंगे कि जो हमारे पास मैटर है उसकी सिर्फ तीन स्टेट होती हैं। कौन कौन सी, सॉलिड, लिक्विड और गैस। अगर हम मैटर की बात करें तो मैटर कितने टाइप का होता है, या तो वो सॉलिड हो सकता है, या वो गैस होगा, या फिर वो क्या होगा, हमारा लिक्विड होगा। तो जो हमारे पास क्या है, मैटर है वो मैटर तीन टाइप का हो सकता है। या तो वो क्या हो सकता है, सॉलिड हो सकता है, या वो क्या हो सकता है, लिक्विड हो सकता है, या फिर वो गैस हो सकता है। या वो क्या हो सकता है हमारे पास, सॉलिड हो सकता है, या वो क्या हो सकता है, गैस हो सकता है, या फिर वो लिक्विड हो सकता है। ठीक है, ओके। अब लिक्विड और गैस के बारे में हम यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। लिक्विड और गैस के लिए हमारे पास क्या होती है, थर्मोडायनेमिक्स होती है। हम किसकी बात कर रहे हैं, solid state physics की बात कर रहे हैं। लिक्विड और गैस को कहाँ पढ़ते हैं हम, थर्मोडायनेमिक्स है या फिर काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस, वहाँ हम डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, वो भी हमने लेक्चर से स्टार्ट कर रखी है, आप उसे भी देखिए, आप लिक्विड और सॉलिड के बारे में भी जान जाओगे। हम किसके बारे में पढ़ रहे हैं, सॉलिड के बारे में पढ़ रहे हैं। तो सॉलिड के बारे में देखो, अब सॉलिड क्या होता है, फिर सॉलिड के बारे में पढ़ रहे हैं तो सॉलिड क्या होता है। देखो सॉलिड को डिफाइन करना बड़ा ही आसान है। क्लास सिक्स में पहली बार हमने पढ़ा था कि सॉलिड वो होते हैं जिनका शेप, साइज और वॉल्यूम फिक्स होता है। जिनका शेप, शेप, साइज और वॉल्यूम ये क्या होता है हमारा फिक्स होता है, उसे हम क्या बोलते हैं, या फिर कांस्टेंट होता है या फिर चेंज नहीं होता है, उसे हम क्या बोलते हैं, सॉलिड बोलते हैं। जैसे मेरे पास क्या है, एक ईटा है, वो ईटा क्या है, सॉलिड है, क्योंकि जब तक उसमें हैमर नहीं मारता, मैं उसको तोड़ता नहीं, फेंकता नहीं, उसका शेप वैसा का वैसा ही रहता है। ठीक है, उसको अंदर रख दो एक कोने में, आप दस साल बाद उस, उस पत्थर को देखोगे तो वैसा ही रहेगा, बशर्ते उसमें कोई क्रिया न हो या फिर कोई रिएक्शन ना हुई हो। ठीक है, उसके आसपास पानी न गया हो या फिर उसमें कहीं से चोट न लगी हो, तो वो ईटा वैसा ही वैसा रहेगा। जैसे लोहा, लोहा क्या है, एक टाइप का सॉलिड है। ठीक है, हमारे पास क्या होती है, कोई स्लैब है लोहे की, या फिर हमारे पास कुल्हाड़ी है, या फिर हमारे पास हथौड़ा है, उस हथौड़े को ऐसे रख दो, उससे कोई काम मत करो, तो हथौड़ा जैसा है वैसा ही रहेगा जब तक हम उससे काम नहीं करेंगे। कहने का मतलब है जब तक हम उसमें कोई फोर्स नहीं लगाएंगे, हथौड़ा का वैसा ही वैसा रहेगा। इसका मतलब हथौड़ा कैसा है, एक टाइप का सॉलिड है। तो सॉलिड क्या होते हैं, ऐसे होते हैं या फिर ऐसे मैटर होते हैं सॉलिड जिनका शेप, साइज और वॉल्यूम क्या रहता है, फिक्स रहता है। नाउ जो सॉलिड होता है वो भी क्या होता है, डिफरेंट टाइप का होता है। अब इसका क्लासिफिकेशन कैसे करेंगे, यानी किस तरीके से हम सॉलिड को क्लासीफाई करेंगे। देखो चाहे वो सॉलिड हो, गैस हो या फिर लिक्विड हो, ये सब के सब किस चीज़ से मिलकर बने होते हैं, आंसर है एटम से मिलकर बने होते हैं या फिर मॉलिक्यूल से मिलकर बने होते हैं। तो ये सॉलिड किससे मिलकर बना होता है, एटम से मिलकर या फिर मॉलिक्यूल से मिलकर बना होता है। और इनके जो एटम और मॉलिक्यूल हैं वो क्या करते हैं, एक बहुत ही खूबसूरत सा अरेंजमेंट बनाते हैं। किसे बनाने के लिए, इस सॉलिड को बनाने के लिए। हुआ क्या कि जो एटम है वो उन्होंने क्या किया, एक बहुत ही खूबसूरत सा अरेंजमेंट बनाया, और जो अरेंजमेंट होगा वो सब मिलकर क्या बनाएंगे, सॉलिड बनाएंगे। ठीक ना, उस अरेंजमेंट के अकॉर्डिंग इस सॉलिड को दो टाइप से क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। एक होता है क्रिस्टलाइन सॉलिड और दूसरा होता है कि हमारे पास नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड। जो सॉलिड है ये दो टाइप में डिवाइड हो गया, कौन कौन से, एक क्रिस्टलाइन और दूसरा क्या हो गया यहाँ पर नॉन क्रिस्टलाइन। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पर क्या है हमारे पास, क्रिस्टलाइन सॉलिड, और दूसरा क्या है हमारे पास नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड। कौन सा वाला, नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड, ठीक है। एक क्रिस्टलाइन सॉलिड, दूसरा कौन सा, नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड। इस नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड को हम एमॉर्फस भी बोलते हैं, ठीक है ना। समझते हैं कि क्रिस्टलाइन सॉलिड क्या हुआ। अभी हमने डिस्कस किया कि जो सॉलिड है वो किससे मिलकर बना होता है, एटम से मिलकर बना होता है, या फिर एटम क्या होते हैं, अरेंज होते हैं, और उस अरेंजमेंट से क्या बनता है हमारे पास, सॉलिड बनता है। नाउ अगर वो अरेंजमेंट ऑफ एटम कैसा हो, पीरियोडिक हो, ठीक है, ध्यान सुनना बात को, अगर अरेंजमेंट ऑफ एटम कैसा हो, पीरियोडिक हो, तब उस टाइप के सॉलिड को क्या बोलेंगे हम, क्रिस्टलाइन सॉलिड बोलेंगे। और अगर अरेंजमेंट ऑफ एटम पीरियोडिक ना होकर रैंडम हो, तब उसे हम क्या बोलेंगे, नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड बोलेंगे। देखो अब कैसा हमको देखने को मिलेगा अरेंजमेंट, अगर जब क्रिस्टलाइन होगा और जब नॉन क्रिस्टलाइन होगा, ठीक है। तो देखिए ओके, अभी हमने डिस्कस किया कि जो सॉलिड होता है किससे मिलकर बना होता है, एटम से, और वो एटम का अरेंजमेंट है कैसा हो सकता है, पीरियोडिक भी हो सकता है और कैसा हो सकता है, रैंडम भी हो सकता है। अगर पीरियोडिक होगा तो वो कैसा होगा, क्रिस्टलाइन सॉलिड होगा। अगर वो रैंडम होगा तो कैसा सॉलिड होगा हमारे पास, नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड होगा। ना मैं अज्यूम कर ले रहा हूँ यहाँ पर कि जो हमारे पास एटम है उसको मैंने किससे रिप्रेजेंट कर दिया, इस गोल गोल अंडे से रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है। एटम को मैंने ऐसे रिप्रेजेंट कर दिया, स्फेरिकल मान लिया या फिर इस तरीके का मान लिया। ना अगर अरेंजमेंट कुछ ऐसा हो, ये एक एटम है, इससे चिपका हुआ एक एटम है, इससे चिपका हुआ ये एटम है, फिर एक एटम है, फिर एक एटम है, फिर एक एटम है, फिर एक एटम है। नाउ अगेन यहाँ भी एक एटम है, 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 यहाँ भी एक एटम, यहाँ भी एक एटम, यहाँ भी एक एटम, फिर अगेन यहाँ पर, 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 यानी ये सारे के सारे एटम क्या हुए, अरेंज हुए, उन्होंने क्या बनाया, सॉलिड बनाया। अब यहाँ पर आप देख कर ही बता सकते हो कि ये अरेंजमेंट कैसा है, रैंडम है या फिर पीरियोडिक है, या बोल सकता हूं मैं कैसा रेगुलर अरेंजमेंट है या फिर इनरेगुलर, या फिर कैसा बोल सकते हैं रैंडम है। कैसा है ये, रेगुलर अरेंजमेंट है, बोल सकते हैं पीरियोडिक अरेंजमेंट है। अगर आपको ऐसा नहीं लग रहा है कि ये एटम अपने आप को यहाँ पर रिपीट कर रहा है, फिर ये अपने आप को यहाँ पर रिपीट कर रहा है, फिर अपने आप को यहाँ पर रिपीट कर रहा है, क्योंकि ये सारे के सारे एटम कैसे दिख रहे हैं, सेम दिख रहे हैं, और इन दोनों के बीच की डिस्टेंस भी क्या है, सेम है, इन दोनों के बीच का सेपरेशन क्या है, सेम है। यानी यहाँ पर जो अरेंजमेंट है वो कैसा है, पीरियोडिक है, या बोल सकता हूं मैं रेगुलर अरेंजमेंट है। जो हमारे पास क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है वो कैसा देखने को मिलता है, ऐसा देखने को मिलता है। या फिर क्रिस्टलाइन सॉलिड के अंदर जो हमारे पास एटम का अरेंजमेंट होता है वो कैसा होता है, कुछ इस टाइप का होता है। यानी कैसा अरेंजमेंट होता है, रेगुलर अरेंजमेंट होता है, या बोल सकते हैं पीरियोडिक अरेंजमेंट होता है, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारे पास, जो क्रिस्टलाइन सॉलिड है उसका जो एटम होंगे वो इस तरीके से क्या हुए होंगे, अरेंज हुए होंगे। तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा कैसा ऑर्डर हो जाएगा, periodic arrangement of atom, periodic arrangement of atom. और लेकिन यहाँ क्या होगा, नॉन पीरियोडिक होगा, या कैसा होगा वो, रैंडम होगा। अब ये कैसे देखने को मिलेगा, ये तो क्या होगा, क्रिस्टलाइन हो गया। ये किसका एग्जाम्पल हो गया हमारे पास, क्रिस्टलाइन।
ओके, अगर मैं यहाँ पर किसकी बात करूँ, नॉन क्रिस्टलाइन की बात करूँ, तो वहाँ पर क्या होता है, एटम का अरेंजमेंट रैंडम होता है। तो कैसा देखने को मिलेगा, कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा कि एक एटम ये है, फिर एक एटम ये है, एक एटम ये है, फिर एक एटम ये है, फिर एक एटम ये है, और एक एटम ये है, एक एटम ये है, फिर एक एटम ये है, फिर एक एटम ये है, फिर अगेन ये है, अगेन ये है, फिर यहाँ ये है, फिर ये है, फिर ये है, फिर ये है, फिर ये। अब देखो क्या ये रैंडम है या फिर पीरियोडिक है? ऑब्वियसली कैसा है ये, रैंडम है, क्योंकि ये एटम का जो अरेंजमेंट है, सराउंडिंग है, इस एटम के सराउंडिंग से क्या है, अलग है। इसका मतलब यहाँ पर जो अरेंजमेंट हुआ एटम का वो कैसा हो रहा है हमारे पास, रैंडम हो रहा है, यानी ये पीरियोडिक नहीं है। तो ये कैसे हो गए, ये एटम कैसे हैं, रैंडमली अरेंज हैं। तो ये क्या हुआ, इस टाइप का क्रिस्टल या फिर इस टाइप का सॉलिड क्या कहलाएगा हमारे पास, नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड कहलाएगा। तो ये किसका एग्जाम्पल हो गया हमारे पास, नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड, ठीक है। ये क्या हो गया हमारे पास, नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड। ओके, तो यहाँ पर क्या होता है, जो अरेंजमेंट होता है वो पीरियोडिक नहीं होता है। यहाँ पर लिख दो जैसे जो अरेंजमेंट इज कैसा, इनरेगुलर, यहाँ सी से लिख दो irregular arrangement of atom. Okay, now example देखते हैं। इसका एग्जांपल क्या होता है, बहुत ही अच्छा एग्जांपल, डायमंड। डायमंड हमने पहली बार उसका स्ट्रक्चर कब देखा था, क्लास नाइन्थ में देखा। बहुत ही खूबसूरत सा उसका स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, और एकदम सा पीरियोडिक सा क्या होता है उसका स्ट्रक्चर होता है, ठीक। नाउ ये क्या है, यहाँ पर सबसे पहला एग्जाम्पल क्या हो जाएगा हमारे पास, डायमंड। डायमंड क्या होता है, पीरियोडिक होता है। इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो कैसा होता है, पीरियोडिक होता है, यानी जो एटम है वो कैसे होते हैं, रेगुलर अरेंज हुए रहते हैं, ठीक है। डायमंड हो गया, और कोई भी अगर हमारे पास क्या मेटल है वो क्या होता है हमारे पास, क्रिस्टल होता है, ठीक है। एक्स्ट्रा कोई भी मेटल में सब आ गए, आयरन, कॉपर, ये सब आ गए मेटल के अंदर, ओके, डायमंड, मेटल कोई भी, ओके। ये क्या होते हैं हमारे पास, क्रिस्टलाइन होते हैं। नाउ नॉन क्रिस्टलाइन क्या होते हैं, जैसे ग्लास। ग्लास क्या है हमारे पास, नॉन क्रिस्टलाइन है। ग्लास के एटम रैंडम अरेंज हुए रहते हैं, यानी उनका पीरियोडिसिटी नहीं होती उनके अंदर, ठीक। सिमिलरली हमारे पास क्या, प्लास्टिक। प्लास्टिक भी किसका एग्जाम्पल है हमारे पास, जो नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड है उसका एग्जाम्पल है। यहाँ हम कोई भी पॉलीमर ले लो, पॉलीमर भी किसका एग्जाम्पल है हमारे पास, नॉन क्रिस्टलाइन सॉलिड का एग्जाम्पल है, polymers, okay, extra ETC, okay. तो ये क्या हो गया हमारे पास एग्जाम्पल हुआ किसके, नॉन क्रिस्टलाइन और क्रिस्टलाइन सॉलिड के। नाउ फर्दर जो यहाँ पर क्रिस्टलाइन सॉलिड है इसको हम और डिवाइड कर सकते हैं, किन किन दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक होता है हमारे पास क्या है यहाँ पर सिंगल क्रिस्टल, क्या होता है सिंगल क्रिस्टल, और दूसरा होता है हमारे पास क्या है हमारे यहाँ पर पॉलीक्रिस्टलाइन, क्या होता है पॉलीक्रिस्टलाइन, पॉलीक्रिस्टलाइन, ओके। नाउ सबसे पहले समझते हैं कि सिंगल क्रिस्टल से क्या मतलब हुआ कि जो क्रिस्टलाइन सॉलिड होते हैं वो दो पार्ट में डिवाइड होते हैं फर्दर, एक होता है क्या सिंगल क्रिस्टल, दूसरा पॉलीक्रिस्टलाइन। सबसे पहले समझते हैं सिंगल क्रिस्टल से क्या मतलब हुआ। सिंगल क्रिस्टल, ओके, अगर एटम की पीरियोडिसिटी पूरे मैटर के दौरान सेम हो, देखो ध्यान सुनना बात को, अगर एटम की पीरियोडिसिटी पूरे मैटर के दौरान सेम हो तब उस टाइप के क्रिस्टल को हम क्या बोल देते हैं, सिंगल क्रिस्टल बोल देते हैं, या बोल सकते हैं उस टाइप के क्रिस्टलाइन सॉलिड को क्या बोल देते हैं हम, सिंगल क्रिस्टल बोल देते हैं। तो सिंगल क्रिस्टल में कुछ ऐसा होगा, कुछ इस टाइप का देखने को मिलेगा, ठीक, सिंगल क्रिस्टल यानी पूरे क्रिस्टल के दौरान जो पीरियोडिसिटी है वो क्या रहेगी हमारे पास, सेम रहेगी। अगर ये पीरियोडिसिटी है, पहली चार एटम, यहाँ पे बोल सकते हैं नौ एटम की पीरियोडिसिटी ऐसी है, ओके, पहले नौ एटम इस तरीके से क्या हो रखे हैं, अरेंज हो रखे हैं, ठीक है, तीन तीन करके। तो जो अगले के जितने भी एटम होंगे सब के सब ऐसे ही अरेंज होंगे। तो इसका मतलब यहाँ पर जो अगले नौ आएँगे वो भी ऐसे अरेंज होंगे कुछ इस तरीके से, ओके, जो अगले नौ आएँगे वो भी ऐसे अरेंज होंगे कुछ इस तरीके से, ओके, इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से, ये, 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 यानी पूरे क्रिस्टल के अंदर बोल सकते हैं पूरे सॉलिड के अंदर जो एटम का अरेंजमेंट है या फिर पीरियोडिसिटी है वो क्या है, सेम है। तो उसे हम क्या बोल देंगे, सिंगल क्रिस्टल बोल देंगे। इतनी बात समझ में आई ना। अब बात करते हैं किसकी, पॉलीक्रिस्टलाइन। किसकी बात करते हैं, पॉलीक्रिस्टलाइन। अब पॉली का मतलब क्या होता है, एक से ज्यादा, पॉलीक्रिस्टलाइन, ओके, जैसे नाम से पता चल रहा है पॉलीक्रिस्टलाइन। अब पॉली का मतलब क्या हुआ, एक से ज्यादा, क्रिस्टलाइन का मतलब एक सॉलिड का टाइप, यानी उसके अंदर क्या होंगे, एक से ज्यादा क्रिस्टलाइन सॉलिड होंगे। देखो ऐसा, इसका मतलब क्या हुआ, मैंने अज्यूम किया कि किसी एटम के अंदर बहुत सारे क्या है, सॉरी किसी सॉलिड के अंदर बहुत सारे एटम हैं, तो कुछ इस तरीके से अरेंज, पहला जो ग्रुप है एटम का वो कुछ इस तरीके से अरेंज हो रखा है, यानी जो नौ एटम है वो इस तरीके से अरेंज हुए, ठीक है। ये क्या था, पहला ग्रुप था, कितने, नौ एटम का पहला ग्रुप था ना। अगर वो क्रिस्टल, क्रिस्ट, सिंगल क्रिस्टल होता तो अगले नौ भी ऐसे ही अरेंज होते, लेकिन वो कैसा है, पॉलीक्रिस्टलाइन है, तो जो अगले नौ होंगे उनकी जो पीरियोडिसिटी होगी इनसे क्या होगी, अलग होगी। जरूरी नहीं है कि वो नौ ही हो, वो बारह भी हो सकते हैं, दस भी हो सकते हैं, वो दो भी हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन कंडीशन क्या है कि उन एटम की पीरियोडिसिटी इन एटम की पीरियोडिसिटी से क्या होगी, अलग होगी। तो अज्यूम कर लिया कि वो कुछ इस तरीके से अरेंज हो रखे हैं ये, ठीक है। तो अब देखो ये जो अरेंजमेंट है इस अरेंजमेंट से क्या है, अलग है ना। ये भी क्या है, पीरियोडिक है, देखो ये भी क्या है, पीरियोडिक है, लेकिन इनकी पीरियोडिसिटी क्या है, अलग है। ये भी पीरियोडिक है, ये भी पीरियोडिक है, लेकिन दोनों की पीरियोडिसिटी क्या है, अलग है। तो एक क्रिस्टलाइन ये हो गया और एक क्रिस्टलाइन ये हो गया। अगेन अज्यूम कर लिया कि एक क्रिस्टलाइन और है यहां पर कुछ इस तरीके से, उसकी पीरियोडिसिटी कुछ ऐसी है, ओके, ये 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 भी पीरियोडिक है, ये भी पीरियोडिक है, ये भी पीरियोडिक है, लेकिन तीनों की पीरियोडिसिटी क्या है, अलग अलग है। तो यहां पर क्या है, तीन क्रिस्टलाइन हो गए, एक क्रिस्टलाइन ये हो गया, एक क्रिस्टलाइन ये हो गया और एक क्रिस्टलाइन ये हो गया, और ये तीनों क्रिस्टलाइन मिलकर क्या बना रहे हैं, एक पॉली क्रिस्टलाइन बना रहे हैं। यानी यहां पर एक से ज्यादा क्रिस्टलाइन सॉलिड या फिर कहते हैं एक से ज्यादा पीरियोडिसिटी वाले अरेंजमेंट मिलकर एक सॉलिड बना रहे हैं, और इस टाइप के सॉलिड को क्या बोल देते हैं हम, पॉली क्रिस्टलाइन बोल देते हैं, ठीक है। और जो यहाँ पर एक ग्रुप है, अलग अलग पीरियोडिसिटी के जो ग्रुप हैं, इन्हें हम क्या बोलते हैं, ग्रेन बोलते हैं। देखो यहाँ पर एक ग्रुप ये है, एक ग्रुप ये है और एक ग्रुप ये है। जो ये ग्रुप है ये वाला, इसे हम क्या बोलते हैं, ग्रेन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, ग्रेन। ओके, और जो इन ग्रुप को जो अलग करती है या फिर ग्रेन को जो बाउंड्री अलग करती है, जो रेड कलर से दिखा रखी है, इसे हम क्या बोलते हैं, ग्रेन बाउंड्री बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम इसको, ग्रेन बाउंड्री। ओके, और जो मैक्सिमम हमारे पास सॉलिड होते हैं वो कैसे होते हैं, पॉलीक्रिस्टलाइन होते हैं। यानी बहुत कम ऐसे सॉलिड होते हैं जिनमें एटम की periodicity throughout the atom, sorry क्या बोलते हैं, सॉलिड की पीरियोडिसिटी थ्रू आउट द सॉलिड क्या रहे, सेम रहे। थोड़ी देर पीरियोडिसिटी चलती है फिर टूट जाती है, थोड़ी देर चलती है फिर टूट जाती है, थोड़ी देर चलती है फिर टूट जाती है। यानी कुछ इस टाइप का हमको अरेंजमेंट देखने को मिलता है एटम का। तो जो मैक्सिमम नंबर ऑफ हमारे पास सॉलिड होते हैं वो कैसे होते हैं, पॉलीक्रिस्टलाइन होते हैं। ठीक है, तो ये तो क्या हो गया हमारा क्लासिफिकेशन हो गया किसका, सॉलिड का। तो हमने क्या पढ़ा, सॉलिड इनिशियली दो टाइप के होते हैं, crystalline solid and non crystalline solid, depending upon कि उनके एटम किस तरीके से अरेंज हो रखे हैं। अगर पीरियोडिक अरेंजमेंट है तो क्रिस्टलाइन सॉलिड, अगर कैसा है रैंडम अरेंजमेंट है तो non crystalline solid. Further crystalline solid को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, सिंगल क्रिस्टल और पॉलीक्रिस्टल। और सिंगल क्रिस्टल का मतलब कि थ्रू आउट द सॉलिड जो हमारे पास पीरियोडिसिटी है एटम की वो क्या है, सेम है। लेकिन जो पॉलीक्रिस्टलाइन होगा उसमें क्या होंगे, छोटे छोटे ग्रुप होंगे, यानी छोटे छोटे क्रिस्टलाइन क्रिस्टलाइन सॉलिड के ग्रुप होंगे। जैसे यहां पर ये क्या है, एक अरेंजमेंट है, ये क्या है, एक अरेंजमेंट, ये क्या है, एक अरेंजमेंट। यानी जो पीरियोडिसिटी है एटम की वो थ्रू आउट द क्या बोलते हैं सॉलिड सेम नहीं है। तो इस टाइप के सॉलिड को क्या बोलते हैं हम, पॉलीक्रिस्टलाइन सॉलिड बोलते हैं। ओके, इतनी बात क्लियर हुई। नाउ अब आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं किसकी, अगेन इस solid state physics की। ओके, सॉलिड के बारे में पढ़ लिया ना। solid state physics में क्या करते हैं बोला हमने, जब हमने लेक्चर स्टार्ट किया हमने बोला कि solid state physics में क्या करते हैं हम, सॉलिड की फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में डिस्कस करते हैं। नाउ किसी भी सॉलिड की फिजिकल प्रॉपर्टी या फिर उसके स्ट्रक्चर के बारे में डिस्कस करने से पहले कुछ ज्योमेट्रिकल फॉर्मुलेशन करना बहुत ही ज़रूरी होता है, या फिर कुछ ऐसा ज्योमेट्रिकल, अ, क्या बोल सकते हैं, कुछ ज्योमेट्री को एक्सप्लेन करना, कुछ ऐसी ज्योमेट्री होती है solid state physics में, उनको एक्सप्लेन करना क्या रहता है, बहुत ही ज़रूरी रहता है। ठीक है ना, जैसे कि अभी हमने क्या किया कि जो सॉलिड होते हैं वो किससे मिलकर बने होते हैं, एटम या मॉलिक्यूल से मिलकर बने होते हैं। थोड़ी देर के लिए हम मान लेते हैं सिर्फ एटम की बात करते हैं। तो जो सॉलिड है वो किससे मिलकर बने होते हैं, एटम से मिलकर बने होते हैं। तो कुछ इस टाइप का सोचेंगे कि हम उन एटम को कुछ ज्योमेट्रिकल पॉइंट से या बोल सकते हैं आर्बिट्री पॉइंट से क्या कर देंगे, रिप्लेस कर देंगे और एक ज्योमेट्री टाइप के बनाएंगे। और हम हमको पता है किसी ज्योमेट्री, किसी एक, अ, सॉलिड के स्ट्रक्चर को स्टडी करने से अच्छा एक किताब में बनी हुई ज्योमेट्री को स्टडी करना क्या रहता है, आसान रहता है। तो हम अपनी आसानी के लिए या फिर अपनी कन्वीनियंस के लिए, अपनी सुविधा के लिए हम किसी एक एटम के स्ट्रक्चर को एक ज्योमेट्री का फॉर्म दे देंगे।
ठीक है। और उस ज्योमेट्री जो फॉर्म हम देंगे उसी को हम क्या बोलते हैं, space lattice बोलते हैं, या फिर स्पेस, सॉरी या क्या point lattice बोलते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं, हिंट डालिए क्या, space lattice, या बोल सकते हैं उसको हम क्या, point lattice. ओके, तो इसे मिटा लेते हैं, उसको डिस्कस करते हैं, space lattice. ओके, जैसे कि थोड़ी देर पहले हमने डिस्कस किया कि कोई हमारे पास अगर सॉलिड है तो सॉलिड किससे मिलकर बना होता है, एटम से मिलकर बना होता है। और हमने ये बोला कि ये कन्वीनियंट रहता है या फिर ये सुविधा रहती है कि अगर हम उन एटम को किससे रिप्लेस कर दें, छोटे छोटे पॉइंट से रिप्लेस कर दें, या बोल सकते हैं हम आर्बिट्री पॉइंट से रिप्लेस कर दें, ठीक है। अब हम जानते हैं अगर हमारा, हमारे पास कोई भी सॉलिड है, वो सॉलिड कहाँ होगा, थ्री डायमेंशनल सॉलिड होगा, ठीक है। कोई भी हमको ऐसे वन डायमेंशनल सॉलिड नहीं देखने को मिलेगा। जैसे ईटा है, जो ईट है वो ईट क्या है, थ्री डायमेंशनल है। तो जो उसके एटम होंगे वो भी, उनका जो अरेंजमेंट होगा वो कितने डायमेंशन में होगा, तीन डायमेंशन में होगा। तो जो हम, जो हमारे पास पॉइंट, हम जो आर्बिट्री पॉइंट अज्यूम कर रहे हैं, किसके, किसको रिप्लेस कर, करके, एटम को रिप्लेस करके, तो वो पॉइंट भी कहाँ होंगे, थ्री डायमेंशनल एक अरेंजमेंट बनाएंगे। तो three dimensional arrangement of point in space is called space lattice. और कंडीशन ये होती है कि वहां पर जो हर पॉइंट का जो सराउंडिंग है वो कैसा रहे, हमारा आइडेंटिकल रहे। तो समझते हैं जो बोला हमने, इसको थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करते हैं। नाउ अब यहाँ पर ये क्या है हमारे पास, टू डायमेंशन है, तो यहाँ पर हम थ्री डायमेंशनल पॉइंट तो नहीं ले सकते, लेकिन हम ऐसा अज्यूम करेंगे कि जो हमारा सॉलिड है वो कैसा है, टू डायमेंशनल है। और टू डायमेंशनल सॉलिड में जो एटम होंगे उसका अरेंजमेंट कैसा होगा, मैंने अज्यूम कर लिया कि मेरे पास क्या है यहाँ पर इन टू डी, किसमें बात कर रहे हैं हम यहाँ पर, इन टू डायमेंशन में बात कर रहे हैं। नाउ टू डायमेंशन में मैंने अज्यूम कर लिया एटम को इस तरीके से, ठीक, थोड़ा दूर दूर बना रहा हूँ ताकि समझने में क्या रहे, आसानी रहे। ये क्या है मेरे पास यहाँ पर कुछ एटम है जो कहाँ है, टू डायमेंशन में है। नाउ मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि मैं इन एटम को क्या कर रहा हूँ, किससे रिप्लेस कर दे रहा हूँ, छोटे छोटे आर्बिट्री पॉइंट से रिप्लेस कर दे रहा हूँ। अब मैं क्या करूंगा, ये तो क्या था, मैंने अज्यूम कर लिया ये क्या है, कोई एक क्रिस्टल है या फिर कोई एक सॉलिड का स्ट्रक्चर है जिसमें एटम इस तरीके से क्या हो रखे हैं, अरेंज हो रखे हैं। ना मैं इन एटम को क्या करूंगा, एक पॉइंट से रिप्लेस कर दूंगा। इस एटम के लिए एक पॉइंट, इस एटम के लिए एक पॉइंट, इस एटम के लिए एक पॉइंट, ठीक है। तो मैंने अज्यूम कर लिया कि मेरे पास यहाँ पर क्या है, कुछ पॉइंट है, और ये पॉइंट किसके बदले आ रखे हैं, एटम के बदले आ रखे हैं। जो एटम कहाँ था हमारे पास, सॉलिड में था। तो इस तरीके से मैंने क्या बना दिया, यहाँ पर ये पॉइंट बना दिए। फिर अगेन ये पॉइंट हो गया, ये पॉइंट हो गया, ये पॉइंट हो गया, ये पॉइंट हो गया, ये पॉइंट हुआ, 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 फिर ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ये पॉइंट, ठीक है। ये जैसे मैंने बुक में पढ़ा है वैसा ही मैंने यहाँ पर बना दिया, ठीक है। लेकिन ये है कहाँ पर, टू डी में है। कहाँ पर है ये, टू डायमेंशन में है। लेकिन एक्चुअल में सॉलिड कैसा होता है, थ्री डायमेंशनल होता है। तो ऐसे ही पॉइंट कहाँ की ओर आएंगे, आपकी ओर भी आएंगे। तो मैं यहाँ पर बना तो सकता नहीं, तो मैंने सिर्फ कित-, कितना बनाया यहाँ पर, टू डायमेंशन बना रखा है। नाउ अब देखो जो यहाँ पर ईच पॉइंट है वो कैसा होता है, आइडेंटिकल होता है, सॉरी कैसा होता है, उसकी जो सराउंडिंग होती है वो कैसी होती है, आइडेंटिकल होती है। जैसा पॉइंट ये दिख रहा है वैसा ही पॉइंट ये भी दिखना चाहिए, वैसा ही पॉइंट ये भी दिखना चाहिए, वैसा ही पॉइंट ये भी दिखना चाहिए। कहने का मतलब क्या है कि इन सब के सब पॉइंट की जो सराउंडिंग है वो क्या है, आइडेंटिकल है। ओके, इतनी बात क्लियर हुई। नाउ अब ये कहाँ है, दो डायमेंशन में, टू डायमेंशन में है, और इस टाइप के अरेंजमेंट को, ठीक है, किस टाइप के, इस टाइप के पॉइंटों के अरेंजमेंट को, और वो अरेंजमेंट कैसा होना चाहिए, थ्री डायमेंशनल होना चाहिए, और हर पॉइंट का जो सराउंडिंग है वो कैसा होना चाहिए, आइडेंटिकल होना चाहिए, उसे ही हम क्या बोल देते हैं, space lattice या फिर point lattice बोल देते हैं। तो उसकी डेफिनेशन क्या हो जाएगी, क्या हो जाएगी, हम अगर space lattice को डिफाइन करने, करने को बोलोगे तो क्या बोलोगे, it is a arrangement of infinite number of points in three dimension. देखो what is space lattice, it is a arrangement of infinite number of point in three dimension with each point have identical surrounding, with each point have identical surrounding. यहां पर जो ईच पॉइंट होगा उसकी सराउंडिंग कैसी होगी, सेम होगी। और ये कैसी lattice है, lattice सॉरी ये कैसी space lattice है, टू डायमेंशनल space lattice बोल सकते हैं उसको हम, टू डायमेंशनल point lattice. तो ये क्या है मेरे पास, टू डायमेंशनल point lattice है। टू डायमेंशनल क्यों बोला, क्योंकि ये क्या है, टू डायमेंशनल है, क्योंकि यहाँ पर ये ऐसे पॉइंट बना सकता नहीं, सिर्फ यहाँ पर बना सकता हूँ। तो ये क्या है मेरे पास, टू डायमेंशनल point lattice है। डेफिनेशन क्या हो जाएगी, it is a arrangement of points in three dimension, it is a arrangement of points in three dimension with each point have same surrounding या फिर आइडेंटिकल सराउंडिंग। ओके, इतनी बात क्लियर हुई ना। अब इस लाइन को समझते हो जो बार बार हम बोल रहे हैं आइडेंटिकल सराउंडिंग। अब आइडेंटिकल सराउंडिंग का मतलब क्या हुआ, Identical surrounding. Okay, identical surrounding का मतलब क्या हुआ, मैंने अज्यूम कर लिया कि मेरे पास कोई पॉइंट है, कौन सा है यहाँ पर, ओ पॉइंट है, ठीक है, कोई पॉइंट क्या है मेरे पास यहाँ पर, ओ पॉइंट है। नाउ अब मैं क्या कर रहा हूँ, इस ओ पॉइंट को यहाँ से देख रहा हूँ, यानी इस पॉइंट को हमने आर बोल दिया। क्या बोल दिया मैंने, इस पॉइंट को आर बोल दिया। वेक्टर को लगाया, थोड़ी देर में बदल जाएगा आपको, ठीक है। इस, इस पॉइंट को क्या बोल दिया मैंने, आर बोल दिया। ना मुझे इस, जब मैंने इस पॉइंट ओ को इस आर पॉइंट से देखा, देखा तो मुझे ऐसा दिखा, मैंने जूम कर लिया कोई इस टाइप का दिखा। लेकिन अगर मैं इस सेम ओ पॉइंट को कहां से देखूं, इस आर डैश पॉइंट से देखूं, कहां से देखूं, इस आर डैश पॉइंट से देखूं, तब भी इसने वैसा ही दिखना चाहिए जैसा ये कहां से दिख रहा है, इस आर पॉइंट से दिख रहा है। देखो क्या बोला मैंने, इस ओ पॉइंट को मैं दो जगहों से देख रहा हूं, एक बार आर से और एक बार आर डैश से। इसको मैं अगर आर से देखूं तब भी जैसा आर से दिख रहा है वैसा ही आर डैश से दिखना चाहिए। तब मैं इस पॉइंट ओ को क्या बोलूंगा, इस पॉइंट ओ की जो सराउंडिंग है वो कैसी है, आइडेंटिकल है। तो यहाँ पर जितने भी पॉइंट हैं उन सब पॉइंट को लिए ये कंडीशन अप्लीकेबल है कि उन सब की सराउंडिंग क्या है, सेम है, ओके, या फिर आइडेंटिकल है। तो ये तो क्या हो गया हमारे पास, space lattice या फिर point lattice in two dimension. इतनी बात क्लियर रखनी है, कहां पर है ये, इन टू डायमेंशन है।
नाउ अब अगर मुझे इस पॉइंट ओ से इस पॉइंट आर में जाना है या फिर इस पॉइंट आर से इस पॉइंट आर डैश में जाना है तो कैसे जाऊंगा? इसके लिए हमें सीखना पड़ेगा कॉन्सेप्ट ऑफ translation vector. तो हिंट डालिए translation vector. Now what is translation vector? Hint डालो translation vector, translation vector and translation vector is represented by capital T, इसके ऊपर ये वेक्टर। translation vector क्या होता है? नाउ किसी भी point lattice या फिर space lattice में एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाने के लिए मुझे कुछ मैथमेटिकल फॉर्मूला चाहिए या फिर मैथमेटिकल ऑपरेशन चाहिए। अब अगर मैं इस पॉइंट ओ से इस पॉइंट में आर डैश में जाना चाहता हूं तो मुझे क्या चाहिए, एक मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन चाहिए या फिर बोल सकता हूं मैथमेटिकल ऑपरेशन चाहिए। और वो मैथमेटिकल ऑपरेशन मैंने क्या चूज किया यहाँ पर, वेक्टर यूज किया। यानी यहाँ से यहाँ एक वेक्टर खींच दूंगा, यानी मैं यहाँ से यहाँ जाने के लिए किसका यूज करूंगा, एक वेक्टर का यूज करूंगा और उसे ही मैं क्या बोल दूंगा, translation vector बोल दूंगा। तो translation vector क्या होता है, किसी भी space lattice या फिर point lattice में एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक जाने के लिए या फिर इस पॉइंट से इस पॉइंट तक जाने के लिए जिस मैथमेटिकल ऑपरेशन का यूज किया जाता है उसे हम क्या बोलते हैं, translation vector बोलते हैं। ठीक है ना, अगर मुझे इस पॉइंट ओ से कहाँ जाना है, इस पॉइंट आर में जाना है, तो क्या कर दूंगा, इस पॉइंट ओ से इस पॉइंट आर में क्या खींच दूंगा, एक वेक्टर खींच दूंगा। क्या खींच दूंगा, इस पॉइंट ओ से इस पॉइंट आर में एक वेक्टर खींच दूंगा। अगर मैं अज्यूम कर लेता हूं कि यहां से यहां तक का जो वेक्टर है इसे मैंने क्या बोल दिया, वेक्टर ए बोल दिया। ठीक है, इनका कुछ नाम होता है, इस वेक्टर ए का कुछ नाम होता है, अभी हम डिस्कस करेंगे। तो इस पॉइंट ओ से आर में जाने का जो translation vector हुआ, मैंने अज्यूम कर लिया translation vector क्या है मेरे पास, टी वन है। Then this T one can be written as, कैसे, सिंपल ए वन, सॉरी क्या लिख दिया हमने, सिंपल ए लिख दिया। This translation vector T one can be written as A. ठीक है, यानी जब मैंने ओ से आर में गया तब तो translation vector वो क्या आया मेरे पास, ए आया। ठीक है, सिमिलरली मैं अज्यूम कर लेता हूं कि मुझे इस पॉइंट ओ से कहाँ जाना है, इस पॉइंट आर में जाना है। ठीक है, और जो ये वेक्टर लगा, इस वेक्टर का नाम क्या बोल दिया मैंने, वेक्टर बी बोल दिया। इस वेक्टर ए और वेक्टर बी को हम कुछ बोलते हैं, इनका कुछ स्पेसिफिक नाम होता है। सिंपल पहले अभी हम क्या बोल रहे हैं, सिंपल यहाँ पर वेक्टर बी बोल रहे हैं। देखो मैं कहाँ से गया, इस पॉइंट ओ से इस पॉइंट तक गया, मुझे क्या लगा यहाँ पर वेक्टर बी लगा, सॉरी वेक्टर बी यहाँ पर ऐड किया हमने। तो यहाँ पर मेरे पास translation vector for this, यानी ओ से यहाँ जाने के लिए translation vector होगा, this T two can be written as, क्या हो जाएगा मेरे पास यहाँ पर, बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा मेरे पास, बी हो जाएगा। नाउ अब मुझे अगर कहाँ, यहां से यहां जाना है, कहां से, इधर से इधर जाना है, तो क्या करूंगा मैं, एक ट्रांसलेशन, पहले translation vector ए, फिर translation vector ए, यानी ए को मैं दो बार लगा दूंगा तो यहाँ कितना आ जाएगा, टू ए आ जाएगा। सिमिलरली अगर मुझे यहां से यहां जाना है तो बी को कितनी बार लगा दूंगा, दो बार लगा दूंगा, यानी यहां पर translation vector कितना आ जाएगा, टू बी आ जाएगा। यानी मैं किसी भी पॉइंट में जाना चाहूं तो उस translation vector को मैं इस ए और बी के टर्म में लिख सकता हूं। तो इन जनरल देखो, in general In general translation vector TV can be written as this TV T can be written in two dimension की बात हो रही है, ठीक है। TV can be written as N1 vector A plus N2 vector B, ठीक है। क्या लिख सकता हूं देखो, N1 vector A plus N2 vector B लिख सकता हूं। जहां जो N1 और N2 हैं उनको वो क्या होते हैं, इंटीजर होते हैं, these are integer, ठीक है। ये क्या होते हैं हमारे पास, इंटीजर होते हैं। और जो vector A और vector B है इसको हम क्या बोलते हैं, fundamental translation vector बोलते हैं। इन्हें हम क्या बोलते हैं, fundamental, fundamental translation vector बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, fundamental translation vector. अब देखो मैं इस translation vector को भी इसके टर्म में लिख सकता हूं। देखो अब यहां पर n1 की जो कितना है, 1 है, इसे मैं क्या लिख सकता हूं, देखो 1 vector A लिख सकता हूं। फिर प्लस यहां पर n2 की जो कितना है, 0 है, क्योंकि b है ही नहीं, तो कितना आ जाएगा यहां पर 0 b vector. तो इस t1 को मैं इस तरीके से एक्सप्रेस कर सकता हूं इसके टर्म में। ओके, सिमिलरली इसको भी एक्सप्रेस कर सकता हूं, देखो कितना आ जाएगा यहां पर, अब यहां पर a है नहीं तो कितना आ जाएगा, 0 vector A plus 1 into vector B आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर ए और बी इन्हें क्या बोलता हूं मैं, fundamental translation vector बोलता हूं। ये तो कहाँ हुआ, इन टू डायमेंशन हुआ। ये क्या है मेरे पास, translation vector in two dimension. अगर मैं थ्री डायमेंशन की बात करूं तो यहां पर एक और फंडामेंटल vector आ जाएगा, वो क्या होगा, सी, और उसकी डायरेक्शन कहां की ओर होगी, और जब वो आपकी ओर ऐसे आ रहा होगा तब वो आएगा सी वाला। अब यहां पर तो ऐसे बना नहीं सकता मैं पॉइंटों को, तो यहां पर वो आया नहीं। तो इन थ्री डायमेंशन कहां पर, इन थ्री डायमेंशन जो हमारे पास translation vector टी होता है उसको हम किस तरीके से डिफाइन करते हैं, this T is equal to N one vector A plus N two vector B plus N three vector C. Okay, N three multiply में कितना आ जाएगा, vector सी। अगेन यहाँ पर जो एन वन, एन टू और एन थ्री होंगे वो क्या होंगे हमारे पास, इंटीजर होंगे। जो एन वन है, एन टू है और एन थ्री है वो क्या होंगे मेरे पास, इंटीजर होंगे। और जो मेरे पास A comma B comma C vector हैं ये क्या होंगे हमारे पास, fundamental translation vector होंगे। ए बी सी को क्या बोलूंगा मैं, fundamental translation vector, और इस टी को क्या बोल दूंगा मैं, सिंपल translation vector बोल दूंगा, ठीक है। तो ये कहाँ हो गया हमारे पास, इन थ्री डायमेंशन हो गया। नाउ अब यहाँ पर एक और क्वेश्चन आता है कि इन ए और बी का चॉइस हम कैसे करेंगे, यानी ए और बी को हम किस तरीके से चूज करेंगे, ठीक है। तो ए और बी को इस तरीके से चूज करेंगे। देखो ए और बी कब यूज हो रहे हैं कि हम एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में जा रहे हैं। तो हम इस तरीके से चूज करेंगे कि किसी भी पॉइंट का जो सराउंडिंग है वो चेंज ना हो, यानी कि किसी भी पॉइंट का जो सराउंडिंग है वो क्या रहे, आइडेंटिकल रहे। तो इस तरीके से क्या होगा, इनका चॉइस होगा। नाउ इस इन टू डायमेंशन यहाँ पर मैं दो तरीके से चूज कर सकता हूं। मैंने अज्यूम कर लिया Let I have two choice, दो चॉइस कौन कौन सी है मेरे पास यहाँ पर, A one comma B one है और दूसरी चॉइस कौन सी है मेरे पास यहाँ पर, A two comma B two है, ठीक है। तो दो मैंने यहाँ पर चूज कर लिए, एक बार मैंने ए की वैल्यू कर ली ए वन बी वन, दूसरी बार कर ली मैंने ए टू बी टू ली। देखो किस तरीके से लेंगे यहाँ पर देखेंगे। ओके, उसका ये मिटाना पड़ेगा मेरे को, इसे मिटा देता हूँ, ठीक है। ओके, पहले वाले केस कर देते हैं किसके लिए, जब हमारे पास जो क्या fundamental vector या fundamental translation vector है वो क्या है मेरे पास ए वन बी वन है, ठीक है। तो मैंने कुछ इस तरीके से एज्यूम कर लिया कि ये क्या है मेरे पास पॉइंट ओ है, इस पॉइंट ओ से ये क्या है मेरे पास यहाँ पर ए वन है और इस पॉइंट बी से ये क्या है मेरे पास ए टू vector है, sorry B, B one vector है, ए टू नहीं बी वन, और ये क्या है मेरे पास ए वन vector है। मैंने अज्यूम कर लिया ये पॉइंट क्या है मेरे पास आर है ना। अब मैं क्या, मुझे क्या करना है, इस ए वन और बी वन की हेल्प से कहाँ जाना है, इस पॉइंट आर पर जाना है, ठीक है। कहाँ जाना है, इस पॉइंट आर पर जाना है और इस तरीके से जाना है कि इस आर से भी ये पॉइंट वैसा ही दिखे जैसा, सॉरी इस आर डैश से भी वैसा ही दिखे ये पॉइंट, ये पॉइंट ओ जैसा कहाँ से दिख रहा था, आर से दिख रहा था। देखो तो मुझे कुछ इस टाइप का करना है कि जो आर से जो मुझे दिखे, मुझे यहाँ पर एक translation vector लगाना है कि मैं यहाँ से कहाँ जाना है, मेरे को इधर जाना है, तो मैं कौन सा translation vector ऐड करूंगा। देखो translation vector जनरली कैसे लिखते हैं हम, this translation vector T is equal to क्या होता है हमारे पास, N one vector A plus N two vector B होता है, ठीक है। तो इस आर में मुझे एक translation vector ऐड करना है और कहाँ जाना है, इस आर डैश में जाना है, ठीक है। तो कैसे जाऊंगा देखो, तो सिंपल सा क्या हो जाएगा मेरे पास, कहाँ जाना है मेरे को, आर डैश में जाना है, आर डैश इक्वल टू क्या होगा मेरे पास, vector आर प्लस कुछ translation vector टी, ठीक है। क्योंकि यहाँ से यहाँ कब जाऊंगा मैं, जब इसमें कुछ translation vector ऐड करूंगा। अब मुझे निकालना है कि इस translation vector टी की वैल्यू क्या होगी। देखो अब कैसे निकालेंगे, देखो यहाँ से यहाँ क्या हुआ, अब मुझे यहाँ से यहाँ जाना है, यहाँ तो मैं हुई कहाँ पर, इस पॉइंट आर में पहले से हूँ, तो मुझे जाना कहाँ है, इधर जाना है, यहाँ से इधर जाना है। और यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए जो vector यूज हो रहा है वो किसके बराबर है, बी वन के बराबर है। यानी अगर मैं इस, इसमें क्या जोड़ दूं, इस आर में क्या जोड़ दूं, बी वन जोड़ दूं, तो कहाँ पहुंच जाऊंगा मैं, इस आर डैश पे पहुंच जाऊंगा, ठीक है। समझ में आ रही बात। देखो यहाँ से यहाँ तक क्या है, बी वन है, अगर मैं इस आर डैश में क्या जोड़ दूं, बी वन जोड़ दूं, तो कहाँ पहुंच जाऊंगा मैं, आर डैश में पहुंच जाऊंगा। तो यहाँ से मेरे पास जो टी इक्वल टू होगा वो किसके बराबर होगा, बी वन के बराबर होगा। किसके बराबर होगा, बी वन के बराबर होगा। लेकिन हमको इस फॉर्म में लिखना है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, one B one plus zero A one आ जाएगा। कितना आ जाएगा, जीरो ए वन। आगे पीछे भी लिख सकते हैं, तो T, T vector equal to कितना आ गया हमारे पास, translation vector zero A one plus का कितना आ गया, वन बी वन आ गया, ठीक है, जीरो ए वन प्लस का वन बी वन। ओके, तो इसकी वैल्यू यहाँ से उठाकर इधर पुट कर दो, तो यहाँ से R one dash is sorry R dash equal to vector R plus का कितना हो गया यहाँ पर, जीरो ए वन प्लस का और वन बी वन आ गया, ठीक है। तो ये क्या आ गया यहाँ पर translation vector टी, टी यानी translation vector यहाँ से यहाँ जाने के लिए यूज हुआ। कब? जब हमने यहाँ पर ए वन को ऐसे लिया और बी वन को ऐसे लिया। नाउ नेक्स्ट केस में क्या है हमारे पास, कौन सा है, ए टू बी टू है। मैं अज्यूम कर रहा हूँ कि जो ए टू है वो तो ऐसे ही है, यहीं को है, ए टू ऐसा ही है, लेकिन अब बी टू चेंज हो गया है। जो बी टू है वो कुछ ऐसा है, ये क्या है मेरे पास यहाँ पर बी टू है, ये जो है एक वेक्टर कौन सा है मेरे पास, वेक्टर बी टू है। ए टू यही है, ए टू ये है, और बी टू कौन सा है, ये वाला है। अभी अगेन मुझे कहाँ जाना है, आर डैश में जाना है। अब translation vector क्या होगा, यानी यहाँ से इसमें कितना ऐड करूंगा, कितना translation vector होगा, मैं कहाँ पहुंच जाऊँ, इस आर डैश में पहुंच जाऊँ। देखो अभी ऐसा अज्यूम करो कि ये बी वन ए वन कुछ नहीं है इधर, ये बी वन और ए वन गायब हो गए हैं, आपको सिर्फ कि, कि, किन को देखना है, इस ए टू और बी टू को देखना है। नाउ अब यहाँ से अब मुझे जाना कहाँ है, इधर जाना है। यहाँ तो मैं हुई पहले इस ए, इस आर डैश पर हुई, देखो अभी ऐसे है, ऐसे नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले कहाँ जाऊँगा मैं, इधर जाऊँगा, यानी यहाँ पर गया। तो यहाँ से यहाँ तक कितना होगा बताओ, यहाँ से यहाँ तक कितना होगा, अगर यहाँ से यहाँ तक ए टू है तो यहाँ से यहाँ तक कितना होगा, one by two A two होगा, ठीक है, क्योंकि ए टू बाई टू होगा यहाँ से यहाँ तक। और यहाँ से यहाँ तक फिर कहाँ जाऊँगा मैं, यहाँ से इधर जाऊँगा। अब देखो यहाँ से यहाँ तक कितना है, यहाँ से यहाँ तक कितना है, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक बी टू के बराबर है, तो यहाँ से यहाँ तक किसके बराबर होगा, one by two B two vector के बराबर होगा। और यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक किसके बराबर होगा, one by two B, B, A one vector के बराबर होगा। तो यहाँ से यहाँ जाने के लिए translation vector क्या हो गया, यहाँ पर टी इज इक्वल टू कितना आ जाएगा हमारे पास, कितना आ जाएगा, one by two A two plus one by two B two. तो सेकेंड केस में जब हमारे पास क्या है, जो हमारे पास, ट्रांस, जो fundamental translation vector है वो क्या है हमारे पास ए टू बी टू है, तब उस केस में हमारे पास क्या हो जाएगा, जो आर डैश पे जाने के लिए जो मैं यहाँ पर translation vector टी ऐड करूंगा तो translation vector टी किसके बराबर आ जाएगा मेरे पास, one by two A two plus one by two B two के बराबर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास ये R dash is equal to R plus one by two A two plus one by two कितना हो गया, बी टू हो गया, ठीक, one by two B two. तो इस तरीके से मैं translation vector की हेल्प से एक space lattice में एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में जा सकता हूँ। नाउ अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज, यहाँ पर जो ट्रांस, जो एन वन एन टू है, ये क्या था एन वन, ये क्या है एन टू, ये क्या है यहाँ पर एन वन है और ये क्या है एन टू है, दोनों कैसे हैं, इंटीजर हैं। कैसे हैं मेरे पास, इंटीजर है। और इस केस में जो एन वन और एन टू है, ये क्या है एन वन, ये क्या है एन टू, अगर इससे कंपेयर करोगे तो ये क्या है मेरे पास एन वन, ये क्या है मेरे पास एन टू, दोनों कैसे हैं, नॉन इंटीजर हैं। कैसे हैं मेरे पास, नॉन इंटीजर है, या इस केस में कैसे हैं ये नॉन इंटीजर है। तो जब एन वन और एन टू की वैल्यू इंटीजर होती है तब इस टाइप के translation vector को हम बोलते हैं क्या, primitive translation vector. तो इसे हम क्या बोलते हैं, primitive translation vector. और जब एन वन और एन टू की वैल्यू कैसी होती है, नॉन इंटीजर होती है या फिर ऐसी होती है one by two, three by two, four by two, five by eight, ऐसी टाइप की होगी, तब उसे हम क्या बोलते हैं, तब इस टाइप के translation vector को हम बोलते हैं क्या, non primitive translation vector. क्या बोलते हैं, non primitive translation vector बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्या होगा, translation vector, और ये क्या होगा, non translation, non primitive translation vector, और ये क्या होगा, primitive translation vector. Primitive कब होगा, जब एन वन और एन टू की वैल्यू क्या होगी, इंटीजर होगी, और non primitive कब होगा, जब एन वन और एन टू की वैल्यू क्या होगी, यहाँ पर नॉन, नॉन इंटीजर होगी, ठीक है। यहाँ पर one by two, one by two है और यहाँ कितनी है, जीरो और वन है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या कर दिया हमने, यहाँ पर space lattice को एक्सप्लेन कर दिया और translation vector को भी एक्सप्लेन किया। translation vector क्या होता है, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में जाने के लिए जो मैथमेटिकल ऑपरेशन होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, translation vector बोलते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा आज का लेक्चर नंबर वन हो गया। आई होप आपको समझ में आया होगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में कुछ और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।